हेलो एवरीवन, वेलकम बेक टू आवर जेनरल जीपीसी नेटवर्ग फ्रेंड्स आजे आपने स्रेंथ ओफ मट्रियल ना सेवन्थ लेक्चर निंदर आपने डिसकस करवाना चे होग्स लो यंग मोडिलर्स अने वीडियोना लाठ्समा होगी डिसकस करी स्ट्रेंज स्ट्रेंड बिहावियर औफ डिफरंट माडियर्स एक्जाम नेंद दर सौती वदा प्रस्त पूच्वांत होई मित्रो एचे स्ट्रेस्टेंड बिहेवियर ओफ डिफरांट मटीरियल एटला अमाड़ा वीडियो ने एंड सुधी जो जो अने मेत्रो आपड़े जे स्टडी करवानाची हुक्सलो अने यंग मोडियूलस ये मात्र आपड़े खाली तेना फोर्मिला स्टडी हाथी करवाना तेना आ आपड़े फोर्मिला खाली याद राकी लाश्यो प्रिलेम्स ने एकजाम क्लियर थाईयासे परन तु जारे बन आपड़े मेंस अथ्वा इंटर्यू ने प्रिपरेक्शन करता हुए शे त्यार आपड़े हुक्सलो ने आपड़े डिटेल अथ्वा यंग मोडियूलस ने रिलेटे जेटली पन फेक्चुल डेटा सेखने समझू खुब जरूरी बने चे वीडियू नी सरुवात करता पहला आप असर्व विद्यात्री मित्रों ने जनावा मांगू चू के बारू डाम से जाई गोहिल अने तो तु तमाई सोशल मीडिया ने अंदर कनेक्थ हुआ मांगता हुए तो आईडिस पर मने फोलो करी सकोचू साधा कोई पन कोईशन अत्वा डाउट पुच्वा माते मने इंस्टाग्राम पर मेसेज पन करी सकोचू आचे मारों इंस्टाग्राम हेंडल आपड़ी जे डेली करन्ट फेस ने अन्निया विश्यों नी जे टेस्ट आपड़ी टेलीग्राम चेनल जी पीएसी ने पन तमें जोइन करी सकोचू आप बदा सोस्चिल मीडिया ने लिंक तमने डिक्स्रिप्शन बोक्स ने शर्वत आती मड़ी जसे तप सरवात करी आज ने आपड़ा सरस्मजाना वीडियो निंग होक्स लोना समझता पहला अमुक इंप्रण डेफिनेशन समझ भी खुबाच जरूरी चे जहमकि इलास्टिक डिफॉर्मेशन एंड प्लास्टिक डिफॉर्मेशन आप बढ़ने डेफिनेशन चे आपड़ा प्रिवेस लेक्शन मां करी चुकिया चे हैं परन तो आपने ही ह बुक्स लोने समझ जो चे ता बढ़ने डेफिनेशन ने एक आपड़े हाइलाइट लेली हैं फोर एक्जामबर तम्हें जोई से काई छे में एक लिदेली चे स्प्रिंग आज स्प्रिंग चे फ्रेंस एक एवा प्रकानी चे तो के एक रिजीड प्लेट साथे अटेज चे चे एक रिजीड प्लेट साथे इनिशाल स्टेज ने अंढर पड़े जोई से काय छे कोई पण प्रकान वार्गानों ये एई वफोर्स प्रेंप्लाइग थे तो ना होए एक बाए ये मचान की वास ये पोत्ता ने औरिशनल साइपने साइसम्य हए हम अपने बघत किरीं स् जो आमरे चेंट कोई पन्पन एक force एक डायरेक्शन मा हुँ एप्लाई करूँ जो तो आफ force ने काने आ material सु थासे तो कि त्पह त्फ़त तेनी अधर मने deformation जो अमर्शे है प्रशन था है कि deformation कोने के वाऊँ तो deformation कोने के वासे तो खास मित्रों समझ जो के डिफोर्मेशन सूच है तो कि एक प्रकानू चेंज इन शाइप अत्वा सेब तो कोईपन मट्रियल मां आपने सेपने साइज मां चेंज इस जो आमड़े तो तेने जापने सूख यह ची तो कि डिफोर्मेशन तो कि जारे पर आज स्प्रिंग उपर फोर्स एप्लाई करो तो कि जे लोड एप्लाई करो चेंज तेनी ओपोजाइड डाइरेक्शन मां लेके आ डाइरेक्शन इंदर मां मनें इंटनल रजिस्टन फोर्स डेवलोप थासें अन्य सू कर सें तो कि आ डिफोर्मेशन चेंज एक्स छें तेने घटावनों प्रयत्न नगर सें अन्य आख तो जचींटनल फोर्स सें जे मटियलने पोता नी ओरिजनल शेपने साइस मां लावी देछीं तो आवाब रखकना डिफोर्मेशन ने सु के वाज सें तो के इलस्टिट के डिफोर्मेशन हवे आपने वाद केरिये प्लास्टिकống ढी तो जारे पन आपने कोई परण मटियल उपर के spring उपर force apply करूछ उचो तो तेने कहां ने एक समए AMY Nicolas आउउसरे ःत्व तो यह force नी value चीरे एक समएक करता अचिक वधी जूदि झाक और इत्व त्या सप्रिंग नी अंदर अथे material और तो आजई PERमेंत dart deformation झाक प्लेस्तिक दिफोर्मेशन फोर्स्टा ना it Miamiश अव्स्टाना original शेपने साइस्वार नाई आवे अने Gen114 फोर्स चे ए पोर्स्टाना originalista प्लास्टिक डिफोर्मेशन हवे अपने एक प्रस्ण एचे फ्रेंज के जे आप इलास्टिक डिफोर्मेशन और प्लास्टिक डिफोर्मेशन छे ये सु बद्धा आज मटियल मां सर्खु जुआ मडे के अलग अलग जुआ मडे तो एक वस्तो खास जया मां आग जों के आज दरहेक जितला अपना आपने लिमीट पची ए इन्ही अंदर माँ प्लास्टिक डिफॉर्मेशन आपने जोगा मर से तो अब प्रस्ण थाई यह चेकी इलास्टिक लिमिट कोने के होमा आउस है तो कोई पर जे बोटी छे आत्वा तो जे मटीरियल से तेनी उपर हूं फोर्स एपलाए करें और एफ फोर्स ने काने तेनी अंदर मासु जो आमर से तो कि मनें किलो न्युटर्न नो जे लोडे लगा लोछोग तेने रिमूओ करीज नाकिज तो तो ते पोताना ओरिशनल सेपने साइस मा आभी जग से राइड परन तु एक होगवा मांगुके दरस किलो नीटर न फोर्स एपलाई करू और ने ए मटी ज़े पोताने और चे पोताने तो य इलास्टिक लिमिट कोने के वामा उसे इलास्टिक, डिफोर्मेशन, प्लास्टिक डिफोर्मेशन आप बदीज डेफिनेशन मित्रों आपड़ा माटे इंपोर्टन्स चे ज्यारे पन आपड़े हुक्स लोने स्टडी करता हुई त्यार है राइड हवे आपड़े ए आपड़े शक्चू कि जे माटेरल नी इलास्टिक लिमिट केट ली छे और बीजे काया वस्तुपर डिपेंड कर से तो प्लास्टिक अत्वतों चे प्रोपर्टीज ओफ माटेरियल से फोर एक्जामपर हुँ एक वुडन ब्लोक लई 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 प्रोपर्टीज ओफ माटेरियल तो आटली वस्तु मित्रों खास दिमां राखों किमके आपड़े शे हुख्षलों ने डीटेल माँ समझ हुआ छे एने आपले गोखवानों नती बिल्कुल गनावदा विद्धिया थी जे गोखी नाक से प्रिलिम्स माँ प्रस्ण पूच अब प्रहुक्स्टों ना प्रस्ण पूच चाहे जो तेने डाइरेक लिगोखी नाक से परन्तु यह करवानों नती तमें खास समझो एक वका समझे लूँ हसे तो तमें दरेक दरेक एक एक एक्जाम निदमा फाइद होसे आपड़े वारं वारेने रिबीट करवा जे उप अब यहां एक एनालोगी लई ली दी छे तमें जो ही सकाये छे के एक स्प्रिंग छे फरी थी जो ही सकाये जे का आज स्प्रिंग फ्रेंड में अहीं अटेच करी नाइकी छे अने तेना उपर फॉर्स स्टेज छे आ इनी ऊपर कोई पर परकानों फोर्स एपलाई थतो ना फोर्स एप्लाई सतों ना थी इन्हों मतलब के ते स्प्रिंग अत्वा मटेरियल पोता नी ओरीजनल स्थिती नी अंदर माँ छे हैं और इसनल सिती अटले के ओरीजनल साइस ने शेप निदर परन्तु जा रहे पन हुम कोई एक फोर्स एप्लाई करें इस तो आप फोर्स एप्लाई थवाने काने सुधासे हैं तो के आ मर्टियल नी लेंथ मा एटले के तेनी अंदर माँ आमने डिफोर्मेशन जो आमर छे हैं और आँ डिफोर्मेशन नी वेल्यू गेट ली छे हैं तो इस जोई सकाये छे एक्स जेटली राइड इलोंगेशन इनैनक प्रकानो आपने डिफोर्मेशन सम्झी छेकाएं तो जे आ मर्टियल प्रिंग नों इलोंगेशन जो आमर छे केक्लो तो खेक्स जेटलो WRIDE क्या रे तो कि jetlow force apply करूँ छे तो इनी झामें मनें कित्लो deformation जोवा मलेचे तो कि x-jetíb लूआ तो तिवी जी लिते हूं थवी जानिते हूं थर्ड चे stage अचै ऐँ, थर्ड स्टेज बसे हमें जो ही सकाएं छे कि हूं 2F जेटflow force apply करूँ छो तो तेना स्थाने माने deformation केटलो जो आमने चे तो के 2x जेटलो जो हूँ 2f जेटलो force एप्लाई करो तो तेना स्थाने माने deformation माने चे 2x जेटलो अब यह तो तम्हें समझाई चे आएक्वेशन सू बनने से के जेतलों force apply करो चू तेतलों ज मनेसू मनसे तो के deformation जो अमर से हैं तो यह हूँ कई सकासे के force which is directly proportional to the deformation force अत्व जे stress चे which is directly proportional to the deformation हवे आज चलनी नीशाने चे मित्रों इने रिवों करूँ होई तो हमारे सु करूँ पड़े तो जे force चे which is directly proportional to the deformation तो मारा आ चलनी नीशाने दूर करूँ छे तो सु करूँ तो के force is equal to को एक constant k 8 गरी नाकूचू इन्टू x तो आपलों आप final equation आपलों बने चे force is equal to kx तो मित्रों आ force is equal to kx चे तेने सु के हमावे चे तो के hooks लो खास समझ्जो आने उपाद ये conclusion सु निकरे चे के जारे पन कोई बटिरे उपाद हूँ force apply करेज अत्व तो तो force apply थवाने कराने तेनी दर माने deformation जोवा मले चे औने force जेटलू apply करोचू तेटलू जो मने जो deformation जोवा मले तो तेने सु के हमाव से या तो तेवी जे श्तिती चे तेने के हमाव से hooks law आप प्रकाना जे low जे हमावे चे hooks लो समझासे friends एक प्रकानी ideal situation चे दरेक दरेक मतिलमा अत्तिरे जे आप्छा पर्फेक्ली जे ये ओरिजनल जे त्येरे स्तिती चे इंद्र मां आपकर काना जे होक्स लो जोवाँ नो मड़े परन्तु खास मित्रो आइडियल सिचुएशन चे के भी प्रेक्टिकल या पोशीबल नथी एक प्रकानी हाइपोथिटिकल सिचुएशन चे परन्तु आपने जो आपने एजंप्शन जोव होई तो आपने वीचारी चे फ्रेंज ए कोनी फिगर चे तो के जे आपने डक्टायल मंटियर्स चे कोईपन डक्टायल मंटियल लेलो तो आपने डक्टायल मंटियल लेलो तो आपने डक्टायल मंटियल लेलो तो आपने डक्टायल मंटियर्यल चे तो आपने डक्टायल मंटियर्यल चे तो आपने ली जे डायाग्राम चे तेने उपर मारे फोकस नती राखवानों परन तो जे आपने पोर्षन जो ही सकाई छे हैं आपने जो ही सकाई छे हैं के फिगर मां जे हाइलाइड पोर्षन तो मैं थोलोक रिपेजन केरू छे और अबात करें ले गसे हैं तो कि is डायरेक्ली प्रपोर्षन तो अटला काई नहींुराइड दिफार्मेशन प्रलाइड हमना आपर लेड गात करें कि strain अटले सु थासे तो कि deformation थासे deformation लगा ही नहीं विजू कि ना size ना size ना चेंज इस थासे तो for example कोई एक particular value पासे लई लव चुँ आ stress नी value तो ए corresponding stress पासे बने strain के टलू मले चे तो आ portion नी बात करिये तो हम ला तो कि stress चे directly proportional चे strain तो मित्रो आज नियम चे stress directly proportional to strain इनेज के वाम आवे चे friends सु हुक्सलो खास समझ जो आनेज के वाम आवे चे हुक्सलो हुक्सलो भी जू काई ना थी stress which is directly proportional to strain हाव मित्रो तेने आपर technical definition अत्वा तो जे statement चे हुक्सलो नू तेने आपरा study करे लई है कि when within elastic limit stress which is proportional to the strain हवे एक वाकी है चे फ्रेंज सु चे तो कि within elastic limit तो हमना आपरे जे ductile material stress strain diagram आपरा जोवा महिड होतों तेमा जे highlighted portion होतों तो कि आज highlighted portion चे जे तो कि elastic limit सु बतावे चे तो कि elastic limit बतावे चे तो आई elastic limit सु दीज फ्रेंज छे ए स्ट्रेस छे ए स्ट्रेंज ना प्रपोर्शनल मा होई चे पसी तमें जोई सकाई चे कि आगर नो पात चे एक होँ चे तो कि stress अन स्ट्रेंज बढ़ने लिलिया नी न थी ये प्रकाना अमुक जे hypothetical ये एक्सप्रेस करी सकाई चे तो कोई पर मट्रियल इंदर मा elastic limit सु दीज चे stress छे ए स्ट्रेंज ने प्रपोर्शनल से तेने के आउमा आवे चे फ्रेंज हुक्स लो याद रेसें आगल वदियें तो आपनो जे statement चे stress विच इस डाइरेक्स डी प्रपोर्शनल टू स्ट्रेंज राइट stress विच इस इंडिकेटेट बाइद सिक्मा एन स्ट्रेंड विच इंडिकेटेट बाइ एप्शाइलोन अने जे आपने जे चलनी नी नीशा नीचे इन्हें दूर करवा माटे शू करिये चे तो के हूं constant एप्लाइ करीज आ constant ने शू केवा मावे चे तो के young modulus आज ए constant जे apply करूँ छू ए constant ने शू केवा मावे चे तो के young modulus आगर आपना वाद कर चू के young modulus कोने के वास है परन तू जे stress is equal to e young modulus इन्टू epsilon लेके strength आए equation फ्रेंज आपना माटे खुबा इंपोर्टन छे stress is equal to e इन्टू epsilon हवे आपना वाद करें के modulus of elasticity कोने के वा मावस है modulus of elasticity ले भीजू काई नहीं young modulus young modulus ने भीज़ा आपने शू कहाँ आशे तो के modulus of elasticity हावे फ्रेंज आपने होक्स लो आवर तो होई तो modulus of elasticity जी ए आउडिज ग्यू के वाई right modulus of elasticity h छे होक्स लो एक प्रकार्णो तो आपने definition सू छे तो के modulus of elasticity which is defined as the intensity of stress which is causes a unit strain right तो के sigma is equal to सू छे तो के e into epsilon तो e ने हूं करता बना विलावता सू वाण से तो sigma अपन एपसाइलोन तो तो मैं जो इसा कहाई छे sigma अपन एपसाइलोन एटलस हू दासे है तो के modulus of elasticity तो modulus of elasticity ना के भी तो एक्सप्रेस कर इसा कहाई छे तो e वड़ें अने तेनी टेक्निकल डेफिनेशन जो ये it is the ratio between the stress to strain बड़ाबर यूनिट खाज एक्सप्रेस माप उचाई छे तेनों यूनिट छे फ्रेंज Newton पर mm² अथ्वा तो Megapascal Megapascal अथ्वा तो यूनिट छे Newton पर mm² को modulus of elasticity प्रस्ना था है जिने के Newton पर mm² सुकाम यूनिट छे तो आपने खबर होई जो ये के जे strain छे के वाब रकानों छे तो के यूनिट लेस छे और जे stress नों यूनिट छे तो के Newton पर mm² तो जे stress नों यूनिट छे ए जिसे नों यूनिट था तो के modulus of elasticity खनी वाखत एक जब अपरस ने पुचाहल वाचे के माइलड स्टील छे आँ माइल स्टीन ने जे modulus of elasticity के लिए असे तो तेनी elasticity असे 2 इंटू 10 रेस टू 5 मेगा पास्कल अत्वदो न्यूटन पर mm² आप फ्रेंज खास याद रख जो अगर आपना बात करिये के माइल स्टीन ने जे elasticity असे 2 इंटू 10 रेस टू 5 कया यूनीट मां मेगा पास्कल अत्वदो न्यूटन पर mm² मां हवे पर रस्टन पुच्छा हमां आवे के giga pascal मां तो एक वस्तू खास एक हब हो जो के 1 giga pascal is equal to 10 रेस टू 3 megapास्कल थासे तो 10 रेस टू 3 megapास्कल थास्तू होई तो केटली milestone नी elasticity थासे तो के 200 आवे रस्टन आवाई ते दाइरेकली एक हम पुचा है जे class 3 नी अंदर एतला माटा खास याद रखो milestone थे तेनी जो elasticity giga pascal मां बात करो माँ तो केटली थासे तो के 200 giga pascal हवे में तो इंपूरन वस्तू छे के जे आपला factual data ने बात करे के जे अलग-अलग materials से आ material नी यंग modulus नी value के लिए थासे और तेना आपला क्रम खास जो आनों चे बराबर तो तम्हें जोई सकाई चे steel चे फ्रेंस steel नी यंग modulus चे 2 इंटू 10 रस तू 5 अत्वर 2.1 10 रस तू 5 कास्ट आइरन चे तिनी चे 1.3 इंटू 10 रस तू 5 कोपर 1 इंटू 10 रस तू 5 ब्रास नी चे 0.8 इंटू 10 रस तू 5 एल्यूमिनियम चे 0.7 इंटू 10 रस तू 5 अन्य लास्मा चे टीमबर 0.1 इंटू 10 रस तू 5 हर मित्रों आ दरेके दरेक जे आइटम चे मटेरिया से तूमारे यंग मुड्यूले से याद राखो तो पन वेलेंट गुड नर याद राखो तो पन सारू चे परण तू तन्मारे एक वस्तु खास याद राखो आइप दरेके तिनों क्रम बराबर तो सौती वदारे कया material नी यंग मोरल साउथी बदा रहाँ से तोके steel नू तो steel नी साउथी बदा रहाँ से बराबर steel पची को ना उसे और कोपर पची आउसे brass इना पची आउसे aluminum और तीना पची आउसे timber अथ्वा यूज तो wood प्रिवेस लेक्ष्टे में चर्चा करी गया छें अपने खास यंग मोडियोलर्स नी वेल्यू याद राकवानी छें अने एक वस्तो खास फ्रेंस जे वानम वार एक्जामा पुछायलो प्रस्न हो छे पराबर घणी वक्षा GPS एक लास तूनी अनरमा पुछायलो छे के जे स्टील नी यंग मोडियूलर्स छे एक कास्ट याद राकवानी छे तो तम्हें जोई सकाए छे स्टील नो यंग मोडियूलर्स छे कास्ट याद राकवानी छे तो के ओल्मोस डबल छे 1.3 into 10 raise to 5 एने multiply by 2 करी एतले almost आपने कोनी यंग मोलियूस मरसें value तो के steel नी मरसे ले approximately आपने याद राखी से काई के cast iron नी जेटली पन यंग मोलियूस नी value छे तेना कतार double असे कोनी तो के steel नी तेवी रित जे steel छे में तुरो तेने यंग मोलियूस नी value ए aluminum अने brass करता पन छे ए त्राण गणिया से बराबर 0.7 into 10 raise to 5 into multiply by 3 करी तो कोनी आपने value मरसें तो आपने मरसे steel नी तो आवस्तु खास याद राखवानी छे जे वारमवार एकजमा पूच्छाएचे न एक पन वीडियो नी अंदर पतमने यूट्यूब पन नहीं जोवा मले कि आ प्रकार नी values चे तमने दखावी होई और आवी प्रकार ना प्रस्ण चे एकजमा पूच्छाएचे बराबर तो steel नी छे ए कास राखवान करता डबल अने aluminum brass करता त्राण गणि तो आटली वस्तू जे आदरे से हवे में तरो खास वस्तू जे एकजमा वारमवार पूच्छाएचे stress and behavior of different material प्राबर different material नो जे stress and behavior चे एक खास एकजमा पूच्छाएचे तो तम नहीं जोई सकाई चे के अलग-अलग जे graph आई पाचे आ ग्राफ ने अदरमा सू चे तो के एक प्रकानो stress strain diagram चे परन तो stress strain diagram कोनो चे तो के अलग-अलग material नो चे हवे अलग-अलग material ने आपने वाद करता होई तो सउती पेला एक के जोई सकाई चे elasto plastic अथ तो elastic plastic तो जे figure number A चे एक प्रकानी material नो ग्राफ चे हैं तो के elastic elastic plastic राइट अने में तरो एक जमा खाज परसने एक बेवाद पुछाई जी हो चे के perfectly elastic होई perfectly elastic होई तेवा material नो stress strain diagram के बतर से हैं तो के आपर करनो ब्राबर जे figure C चे में तरो एक प्रकानी चे तो के perfectly प्रकानी चे तो के तेने के आपर मावे चे elasto plastic with strain hardening elasto plastic with strain hardening तो आज आपर सेकंड नो ग्राफ चे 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 elasto plastic with strain hardening तो आपर फ्रेंज चे खास स्मित्रों याद राकी सकाई चे अन्य आज ग्राफ चे के वो चे तो के लीनियर लीनियर इलास्तिक तो आपर आगर चाचा करीने आन्य आ लीनियर इलास्तिक लिमीट नी वच्चे जे stress which is directly proportional to strain तो आपर कहिया चे hooks low तो आ वस्तु मित्रों खास समझू हजी एक वस्तु एक्जाम माँ खास पुछाई चे फ्रेंड्स अन्य एमाज मित्रों गनवदा विद्ध्या थी confused नहीं खोटों आंसर टिक करे चे जेमके एक तो चे ideal rigid फोर एक्जाम पर हूं stress अन्य strain नो डायाग्राम ड्रोग करू अन्य जे डायाग्राम चे मना क्यों मड़े तो कि खाली मने stress direction में मने कोई ग्राफ मड़े इनों मड़ा सुथासे हैं तो कि जे मटील ने अंदर माँ strain चे जोवा आज मर्तू न थी जोवा ना मर्तू येले strain नी वेलिव के लिए थे थाई जाए तो एवा मटील ने के हो के हो माँ उसे तो कि ideally rigid के वाई प्रकानों कोई पन मटीरियल रियल माँ exist करतू न थी राइड कोई पन येवा मटीरियल ना होई के तेने अंदर मामने stress apply करू ने तेने अंदर strain जोवा ना मड़े राइड परनतो आपना theoretical concept छे औना hypothetical छे परनतो एग्जाम माँ खास पूछाई छे परस्न पूछी ले से कोई पन मटीरियल उपर हूं stress apply करू छे तो ए मटीरियल ने के वा प्रकानों मटीरियल के वास है तो खास ख़बर होई जोई आइडियल rigid आइडियल रिजीट नी बाद करूँ छे तो आइडियल फ्लूट नी पन बाद कर दो फोर एक्जामपल हूं stress-strain diagram दो करूँ राइड तो stress-strain diagram ने अंदर मा कोई पन प्रकान नो हूं stress apply ना करूँ छत्ता पन तेन यंदर मना सूझ जो अमड़े तो के strain जो अमड़े लेक तो हवे आपने खबर चे यह इस एकल टू मोडिलर्स ओफ इलासिसिती इस एकल टू सुधासे सिग्मा अपन एपसाइलोन तो सिग्मा जीरो चे यह आने एपसाइलोन आपने काई कमर्स है तो ई बराबर सुध है क्यों तो के 0 यह जारे पन कोई मतियल नी जो elasticity 0 होई तो ultimately मत आइडियाली फ्लूड छे मेराबर फ्लूट मेकेनिक्स में आपने डिट्रेल वाचर से अगर सू पर तो त्यारे खबर होई जो यह के जो कोई पर मांटिल उपर हूं stress apply करूं stress apply करूं तो stress मेरी जीरो होई पर तो छत्ता में तेनी अदर माने strain जो आमड़े तो तेनी आइडियाली फ्लूड ब्राबर तो आ वस्तु मेत्रों खास समझ्जों तो आज ना लेक्षी ने दर मां टोटल आपना कितली वस्तु सेम जा तो एक तो चे फ्रेंस अमुक इंपोर प्रेंस और मांबीर । अब्राबर तो चत्ता में की एक समझारी डूल ब्राड़े जो आ अन्यार माने जात वकार आपना कि दो उन्यांत आरूm करता होई ये विद्यार्थियों ने पन जे आ वेल्यू चे खास एद राखवाने चे अने इंटर्यू जे परस्पेक्ट ती आपने वाद करी है तो आ वस्तु बदी चे एक खुब आज इंपोर्टन्स छे इतला इनमाटे कऊचू आपने चैनल ने सब्सक्राइब ना करी एटो तो तो तम्हें करीच सको छो राइड चेती करवान इस्तु थासे तो के जेटला पन जे अन्य विद्यार थी हो छे आ करोना माहामारी ना जे पेंडमिक सीचुएशन इंदर मा घरे बेशनी जे तयारी करवा मांगे चे तेना मांटे का सुन तक करी सकाई क्यमकि आवे